अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आपको हर तरह की परेशानी और बीमारियों से महफूज रखे, आमीन। तो चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट। आज मैं बनाऊंगी egg burger, जिसके लिए मैंने एक अदद प्याज ली है, उसको मैंने कट कर लिया है, और टमाटर लिए हैं मैंने एक अदद, एक मैंने ग्रीन चिली ली है, थोड़ा सा मैंने हरा धनिया लिया है, और दो बर्गर लिए हैं मैंने, दो अंडे लिए हैं मैंने, चटनी ली है ग्रीन, मायोनीज़, केचप, ये सब चीज़ें ली हैं मैंने। अब अब सबसे पहले मैं प्याज इसमें डालूंगी, प्याज को मैं चॉप करूंगी। ये देख सकते हैं आप, हमारी प्याज बहुत अच्छे से चॉप हो रही है। अब मैं इसमें टमाटर भी शामिल कर, कर दूंगी और उसको भी मैं चॉप कर लूँगी। ये देख सकते हैं आप, टमाटर और प्याज बहुत अच्छे से चॉप हो चुके हैं। अब मैं एक पैन रख पैन को मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी और इसमें मैं ऑयल शामिल करूँगी। मैंने इसमें ऑयल शामिल करा है, टू टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें ऑयल शामिल करा है। अब जो टमाटर और प्याज को मैंने चॉप करा है वो मैंने ऑयल गर्म होने के बाद उसमें मैंने शामिल कर दिया है। इसको मैं बहुत अच्छा सा भूनूंगी। ये बर्गर आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आप लोगों को बहुत अच्छे लगेंगे। आप लोग अपने बच्चों को बना के खिलाएं, इंशाल्लाह बहुत अच्छे बनेंगे। दो अंडों को लेकर मैंने बहुत अच्छे से बीट कर लिया है इन्हें। फिर मैं पैन में एक ग्रीन चिली शामिल करूँगी, बारीक बारीक इसको मैं कट करूँगी। ये ऑमलेट स्पाइसी अच्छा लगता है। हाफ़ टी स्पून के करीब मैं इसमें रेड चिली पाउडर डालूँगी। हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें हल्दी डाली है और वन टीस्पून मैंने इसमें सॉल्ट डाला है, यानी कि नमक। अपने टेस्ट के हिसाब से आप लोग डाल सकते हैं। सब मसालों को मैं अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। ये देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब यहाँ पर मैं इसमें ब्लैक पेपर शामिल करूँगी, यानी कि काली मिर्चों का पाउडर। हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने ये शामिल करा है और वन टीस्पून मैं इसके अंदर चिकन पाउडर शामिल करूँगी, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है।
अब मैं इसमें अंडे शामिल करूँगी, जो दो अंडे मैंने बीट करे हुए हैं वो इसमें शामिल करूँगी मैं। और मैं इसको अभी चम्मच नहीं चलाऊँगी, मैं इसको सब तरफ फैलाकर और ढक्कन ढककर तकरीबन दो मिनट के लिए मैं इसको कुक करूँगी। ये देख सकते हैं अब दो मिनट हो चुके हैं इसको पकते हुए। अब मैं इसको मज़ीद इसको भूनूंगी। अब यहाँ पर मैं हरा धनिया जो मैंने आपको दिखाया था वो इसमें शामिल करूँगी बारीक बारीक कट कर कर। और हरे धनिया से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, आप लोग भी हरा धनिया ज़रूर शामिल कीजिएगा। ये देख सकते हैं आप कितने मज़ेदार सा अंडे का खागीना हमारा बिल्कुल तैयार है। अब मैं egg burger बनाने के लिए तैयारी करूँगी। अब मैं बर्गर बनाना स्टार्ट करती हूँ। ये हरी चटनी जो मैंने आप लोगों को दिखाई थी, ये इस पर मैं सबसे पहले कोट करूँगी। ज़्यादा नहीं लगाऊंगी, बस हल्की सी लगाऊंगी, क्योंकि हमारा जो अंडे का ऑमलेट है यानी कि खगीना, वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी है, इसीलिए मैं हल्की सी लेयर लगाऊंगी। अब मैं केचप की लेयर लगाऊंगी इसमें। अब मैं मेयोनीज़ लगाऊंगी सब बंस पर। बहुत ज़्यादा थिक लेयर नहीं लगाई है मैंने, हल्की सी लगाई है, लाइट लाइट सी। अब सब चीज़ों को मैं स्प्रेड कर दूंगी। ये देख सकते हैं आप अंडे का जो मैंने खागीना बनाया हुआ है उसकी मैं लेयर लगाऊंगी। और लीजिए हमारे बहुत मज़ेदार से HOME MADE EGG BURGER बिल्कुल तैयार है बनकर। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अगर पसंद आए तो शेयर करें। और हाँ, बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलें, जिससे मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। मिलती हूँ आपसे कुछ न्यू रेसिपीज़ के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमें भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।